Hello everyone, welcome back to this channel. आज के वीडियो में अगेन मैं आपके साथ इंग्लिश की Practice worksheet शेयर कर रही हूँ। अगर आपके बच्चे छः से सात साल की एज में हैं तो आप इस तरह की प्रैक्टिस शीट्स बनाकर बच्चों को करने के लिए दे सकते हैं एंड इजीली उन्हें घर पर प्रैक्टिस करा सकते हैं। वीडियो को एंड तक वॉच करना। अगर आपको अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर जरूर करना। Here is first question, circle the naming words. Naming words जिसे हम Noun कहते हैं, Noun पर ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है। अगर आप देखना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप उसे जाकर चेकआउट कर सकते हैं। Noun it means name of person, place, animal और थिंग, तो उन पर हमें सर्कल करना है। फर्स्ट है I have a dog. Dog is a animal, it's a naming word, तो हमें यहाँ पर सर्कल करना है। I went to the park. Park is a place, so it's a naming word. My mother is in the kitchen. Mother is a person and kitchen is a place, तो यहाँ पर सर्कल करना है। I went to the hospital when I was sick. Hospital it's a place, तो इस पर सर्कल करना है। My school is near from my home. School it's a place, naming word, and home is also a naming word. तो इस तरह से आप बच्चों को नेमिंग वर्ड्स पर सर्कल करने के लिए दे सकते हैं। इससे आप बच्चों को इजीली Noun की प्रैक्टिस करा सकते हैं। Here is the next question, write fruit names. यहाँ पर कुछ फ्रूट्स बने हुए हैं एंड उनके नेम्स बच्चों को यहाँ लिखना है। This is mango, तो मैंगो की स्पेलिंग लिखना है M A N G O, mango. It's apple, यहाँ पर एप्पल का स्पेलिंग लिखना है। It's watermelon, it's musk melon, it's a pomegranate, तो यहाँ पर पॉमीग्रेनेट का स्पेलिंग लिखना है। It's a cherries, तो यहाँ पर चेरी का स्पेलिंग लिखना है। इस तरह से आप बच्चों को फ्रूट्स के नेम लिखने के लिए दे सकते हैं एंड इजीली उन्हें स्पेलिंग्स लर्न करा सकते हैं। Here is the next question, write the opposite words. यहाँ पर कुछ वर्ड दिए हुए हैं, इन इनके अपोजिट वर्ड्स यहाँ पर लिखना है। जैसे ये है डे, डे का अपोजिट है नाइट, तो यहाँ पर उसे लिखना है। अप, अप का अपोजिट है डाउन, तो यहाँ पर डाउन का स्पेलिंग लिखना है। Far, near, old, young, short, tall, wet, dry, rough, smooth, dark, light, sad, happy, left, right. इस तरह से आप बच्चों को राइटिंग वर्क में अपोजिट वर्ड्स लिखने के लिए दे सकते हैं। जब बच्चे Grade 1 या Grade 2 में आते हैं तो उन्हें राइटिंग वर्क में ही अपोजिट वर्ड्स लिखने के लिए दिए जाते हैं, तो आप इस तरह से बच्चों को प्रैक्टिस करा सकते हैं। Here is the next question, write the naming words in the correct box. यहाँ पर कुछ नेम लिखे हुए हैं, इनमें से जो कॉमन नेम है उन्हें यहाँ लिखना है एंड स्पेशल नेम जो है उन्हें यहाँ पर लिखना है। जैसे boy, it's a common name, तो इसे यहाँ पर लिखना है। Girl is a common name, राम, ये स्पेशल नेम है तो उसे यहाँ पर लिखना है। किटी स्पेशल नेम है। Teacher it's a common name. Ganga it's a special name. Taj Mahal it's a special name. Place it's a common name. Plant it's a common name. Rose it's a special name, तो उसे यहाँ पर लिखना है। तो इस तरह से आप बच्चों को common name and special name अगर आपने बच्चों को पढ़ा दी है तो आप इस तरह से राइटिंग वर्क में उन्हें लिखने के लिए दे सकते हैं एंड इजीली उन्हें common name and special name की प्रैक्टिस करा सकते हैं। Here is the next question, match the gender he and she. यहाँ पर कुछ वर्ड लिखे हुए हैं, जैसे शी वाले कॉलम में कुछ वर्ड्स हैं एंड यहाँ पर ही में कुछ वर्ड्स हैं, तो उन्हें आपस में मैच करना है। जैसे यहाँ लिखा है वुमन, तो ही में आएगा man, lioness it's a lion, princess का अपोजिट में आएगा prince, daughter, son, madam, sir. इस तरह से आप बच्चों को जेंडर से रिलेटेड क्वेश्चन भी करने के लिए दे सकते हैं। Here is the next question, fill in the blanks with am, is और आर। यहाँ पर एम, इज और आर का यूज करना है एंड सेंटेंस को कंप्लीट करना है। जैसे I blank Ram, I am Ram, I is Ram या I R Ram, तो यहाँ पर जो करेक्ट वर्ड है उसे फिल करना है। I am Ram. They are my friends, तो यहाँ पर आएगा are. We are happy to play in the park, यहाँ पर आएगा are. Pluto is my dog, so here comes is. He is naughty. I am very happy. You are my best friend, so here comes are. तो इस तरह से आई के साथ एम का यूज करते हैं, दे, वी, इनके साथ हम आर का यूज करते हैं एंड किसी का नाम या ही, शी, इनके साथ हम इज का यूज करते हैं। तो इस तरह से आप बच्चों को प्रैक्टिस करा सकते हैं कि हम किस तरह से सेंटेंस को कंप्लीट करते हैं using is, am and are. Here is the next question, rearrange the words to make sentences. यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस लिखे हुए हैं तो उन्हें हमें रीअरेंज करना है, उन्हें राइट सेंटेंस में कन्वर्ट करना है। जैसे यहाँ लिखा है आर दे रोप जंपिंग, तो यहाँ पर राइट सेंटेंस होगा दे आर जंपिंग रोप, तो यहाँ पर हमें लिखना है they are jumping rope. Next है रेड द इज कार, तो यहाँ पर आएगा द कार इज रेड। इस तरह से हमें सेंटेंसेस को रीअरेंज करना है एंड राइट सेंटेंस में कन्वर्ट करना है। जैसे यहाँ लिखा है फ्लाइंग आर बर्ड्स द, तो इसे हम रीअरेंज कैसे करेंगे, the birds are flying. At night twinkle the stars, the stars twinkle at night. He every day and it's apple, He eats an apple every day. To football like I play. I like to play football. Friends are we good. We are good friends. इस तरह से आप बच्चों को सेंटेंस को रीअरेंज करने के लिए भी दे सकते हैं। Here is the next question, fill in the blanks with correct action words. यहाँ पर कुछ एक्शन वर्ड्स लिखे हुए हैं एंड उन्हें यहाँ पर फिल करना है। डोंट ब्लैंक मी, तो यहाँ पर कौन सा एक्शन वर्ब यूज होगा? Push. Don't push me. Blank the floor, clean the floor. They butterflies look beautiful, तो यहाँ पर एक्शन वर्ड आएगा look. My pet dog blank with a ball, my pet dog plays with a ball, यहाँ पर प्लेज आएगा। You can blank these fruits, you can eat these fruits, यहाँ पर ईट आएगा। Can I blank here, can I sit here. इस तरह से आप बच्चों को एक्शन वर्ड से रिलेटेड भी क्वेश्चन दे सकते हैं एंड इस तरह से आप बच्चों को एक्शन वर्ड की प्रैक्टिस करा सकते हैं। Here is the next question, drop S from these words and make words which stand for one thing. यहाँ पर कुछ प्लूरल वर्ड्स लिखे हुए हैं, इनमें से एस को हटाना है एंड सिंगुलर वर्ड में कन्वर्ट करना है। जैसे here is pins, pins में से एस को हटा के हम इसे सिंगुलर कैसे बना सकते हैं? पिन। बेट्स का सिंगुलर होगा बेट, हेड्स का सिंगुलर है हेड, टॉयज यहाँ पर आएगा टॉय, कॉम्स यहाँ पर आएगा comb, spoons spoon, bags bag, chairs chair, shirts shirt and pencils तो यहाँ पर आएगा पेंसिल। तो इस तरह से आप बच्चों को प्लूरल वर्ड्स को सिंगुलर वर्ड में भी कन्वर्ट करने के लिए दे सकते हैं एंड सेम ऐसे ही आप सिंगुलर वर्ड्स को प्लूरल में भी कन्वर्ट करने के लिए दे सकते हैं। Here is the next question, reading comprehension. यहाँ पर एक पैराग्राफ दिया हुआ है जिसे बच्चों को रीड करना है, अंडरस्टैंड करना है एंड आफ्टर देन नीचे दिए हुए क्वेश्चंस के आंसर लिखना है। जैसे यहाँ लिखा है plants and trees gives us oxygen so we can breathe. Many animals use tree for shelter and for food. We all needs tree in order to live. Sadly, people cut down billions of trees every year so we can build shopping centers, houses and restaurants. You can help by planting new trees in your community. इस तरह से आप कोई भी एक पैराग्राफ लिखकर बच्चों को रीड करने के लिए दें। आफ्टर देन उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस यहाँ पर आप लिख के दें जो कि बच्चे इसमें से उनके आंसर्स ढूंढेंगे यहाँ पर लिखेंगे। जैसे यहाँ लिखा है what do trees gives us, इसका आंसर यहीं पर लिखा है trees gives us oxygen so we can breathe. तो यहाँ पर बच्चों को आंसर लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है why are trees important to animals, इसका आंसर भी यहाँ पे लिखा है animals use trees for shelter and for food. तो ये इसका आंसर हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है why do people cut down trees इसका आंसर भी यहाँ पर लिखा हुआ है। People cut down billions of trees every year so we can build shopping centres houses and restaurants and last question है how can we help हम किस तरह से हेल्प कर सकते हैं? We can help by planting new trees in our community इस तरह से आप बच्चों को पैराग्राफ लिख कर दें, उसे रीड करने के लिए दें एंड उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस करने के लिए दें। इससे बच्चे रीडिंग करने के साथ साथ उसे किस तरह से अंडरस्टैंड करना होता है एंड उससे रिलेटेड क्वेश्चंस के आंसर किस तरह से लिखना होता है, ये सभी चीज़ें समझते हैं। तो आप इस तरह से बच्चों को रीडिंग कॉम्प्रहेंशन से रिलेटेड एक पैराग्राफ एवरी worksheets में ऐड करके दे सकते हैं। इस तरह से आप बच्चों को Practice Worksheets बनाकर घर पर करने के लिए दे सकते हैं एंड इजीली आपने जो भी चीज़ें पढ़ाई है उसकी प्रैक्टिस करा सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना एंड अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में शेयर जरूर करना। हम मिलते हैं एक अच्छे से नए वीडियो के साथ। Till then bye bye, take care.